नमस्कार, स्वागत है आपका Rajya Sabha TV की खास पेशकश Khas Mulakat में। मैं हूं Kriti Mishra और आज मेरे मेहमान हैं मानव संसाधन विकास मंत्री Ramesh Pokhriyal Nishank जी। निशंक जी, स्वागत है आपका Rajya Sabha TV पर और धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। सर, सबसे पहले बात करते हैं स्कूलों की, शैक्षणिक संस्थानों की। जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की गाइडलाइंस हैं उसके हिसाब से 31 जुलाई तक School कॉलेज बंद रहेंगे, लेकिन उसके बाद जो राज्य सरकारें हैं वो अपना अपना प्लान बना रही हैं। लेकिन जब कभी भी School खुलेंगे, शैक्षणिक संस्थान खुलेंगे, किस तरह से सेफ्टी का ध्यान रखा जाएगा सोशल डिस्टेंसिंग को ध्यान में रखते हुए?
देखिए, जैसे जैसे परिस्थितियाँ दिखेंगी और जहाँ तक स्कूलों को खोलने का विषय है, राज्यों के साथ लगातार परामर्श करके और गृह विभाग के साथ परामर्श करके और स्वास्थ्य विभाग का जो निर्देश है उसका पालन करके हम लोग आगे इसको जब भी खोलेंगे इन दोनों तीनों चीज़ों का ध्यान रखेंगे। और अभी कोई निश्चित तिथि तय हुई है ऐसा नहीं है, क्योंकि अभी सब परीक्षाएं चल रही हैं, लेकिन ये अपेक्षा कर रहे हैं कि ये 30 अगस्त तक जो नए प्रवेश हैं वो ज़रूर हो जाएं और फिर अगस्त के बाद सितंबर में कक्षाएं विधिवत शुरू हो सकें, ऐसे सोचते हैं। आगे वो तो गृह मंत्रालय फिर निर्देश देगा और स्वास्थ्य मंत्रालय के परामर्श से हम लोग School खोल सकेंगे।
लेकिन सर, एक बड़ा मुद्दा जो अभिभावकों का है कि सत्र शुरू होने से पहले ही जो School हैं उन्होंने नई एडमिशन फीस की मांग सामने रख दी है, किस तरह से इसका रेजोल्यूशन निकालेगी सरकार और आपका मंत्रालय?
देखिए, अभिभावकों की शिकायत जो है अब वो राज्यों के साथ थोड़ा सा जोड़ करके मैं लगातार ये कहा है कि जहाँ तक शुल्क का सवाल है और जो फीस लेने का वो है, वो राज्यों पर ही निर्भर करते हैं, राज्यों का भी विषय है। इसलिए मैंने लगातार जब पीछे के दिनों में भी हुआ, एक तो अध्यापक बोलते थे कि उनको वेतन नहीं मिल रहा है, तो प्रबंधन कहते थे कि उनका शुल्क नहीं आ रहा है, उधर अभिभावक कहते थे कि पढ़ाई तो हो नहीं रही है तो फिर किस बात का शुल्क है। तो इन तीनों में कैसे समन्वय हो सके, राज्य सरकारों को थोड़ा सा आगे आकर के और इस जो बाधा है इसको दूर करना चाहिए, ऐसा मैंने सभी शिक्षा मंत्रियों से निवेदन किया है।
<laughs> सर, एक बात और देखी हमने कोविड के ज़माने में कि जगह-जगह ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो गई हैं, ये कितनी सहायक साबित हो रही हैं बच्चों को शिक्षा प्रदान करने में?
देखिए, ऑनलाइन लर्निंग हमारी व्यवस्था है कि हमको ऑनलाइन पर आना पड़ा और हम सोच भी नहीं सकते दुनिया में किसको पता था कि ऐसा हो जाएगा। ना दुनिया को पता था, ना देश को पता था, ना अभिभावक को पता था, ना छात्र को, ना हमको। आ, लेकिन ऐसी परिस्थितियाँ आई और ऐसी परिस्थितियाँ आई कि लोग घर से बाहर नहीं निकल सकते, आ, उनकी सुरक्षा का विषय था। और ऐसी स्थिति में एक सप्ताह हो, दो सप्ताह हो, लेकिन महीने हो, डेढ़ महीने हो, दो महीने हो और उससे ज़्यादा अवधि का हो, तो फिर वो जो छात्र जिसको गतिशील रहता है जो आ, उसको यदि हम ऑनलाइन पर नहीं लाते तो क्या स्थिति पैदा होती है, आप समझ सकते हैं इस बात को। और इसलिए मुझे इस बात की खुशी है कि इस देश का आप तो जानते हैं एक हज़ार से भी अधिक विश्वविद्यालय हैं यहाँ और पैंतालीस हज़ार पचास हज़ार डिग्री कॉलेज हैं, ये पंद्रह लाख से अधिक School हैं, एक करोड़ नौ लाख से अधिक अध्यापक हैं और कई देशों की कुल जितनी जनसंख्या नहीं होगी उतना तैंतीस करोड़ से अधिक हमारे छात्र छात्राएं हैं। अब इनकी सुरक्षा की पहली जिम्मेदारी है हमारी कि उनकी सुरक्षा हो, तो उनको घर ही पर वो विक्षुब्ध ना हो, वो कठिनाई में न जाएं, वो उनका मनोबल न गिरे, वो अवसाद में जाने की स्थिति में ना आए, अभिभावक परेशान ना हो। इसलिए हम ऑनलाइन पर लाए कि ऑनलाइन अध्यापक और अभिभावक दोनों मिलकर के अपने बच्चे को अध्ययन करवाएंगे। ऐसा हम लोगों ने ये सोचा, विचार किया और उसी आधार पर हम लोग ऑनलाइन पाठ्यक्रम को लाए। मुझे खुशी है कि काफ़ी कुछ कवर किया है, काफ़ी कुछ अभी कवर करना है क्योंकि हमारा टारगेट अंतिम छात्र तक पहुंचने का है। लेकिन ऑनलाइन तो हमारी व्यवस्था है, तो में से ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही चलें तो बहुत बेहतर होगा, लेकिन कब तक सामान्य स्थिति आएगी अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन हमने स्वयं, स्वयं प्रभा, दीक्षा, ई पाठशाला, एन डी एल, इन सब के माध्यम से कहीं ना कहीं अब जैसे स्वयं पर हमारे दो हज़ार से अधिक कोर्सेज हैं, हमारे जैसे दीक्षा पर अस्सी हज़ार से अधिक आ, सारी पाठ्य सामग्री, ई पाठ्य सामग्री आई है। हमारे स्वयं प्रभा के बत्तीस चैनल हैं जो चौबीसों घंटे चलेंगे, डी टी एच पर आएंगे और दूरदर्शन पर आ, चलेंगे, टाटा स्काई पर और रिलायंस पर चलेंगे, और ताकि दूरस्थ क्षेत्र में बैठे रहने वाले बच्चे को भी कैसे करके उसका पाठ्यक्रम मिल सकता है। यदि उसके पास स्मार्ट टेलीफोन नहीं है, नेट नहीं है, तो वो कहीं ना कहीं टीवी के माध्यम से अपने कोर्सों को पढ़ सकता है। इस दिशा में हम लोग लगातार कोशिश है, ज़रूरत पड़ेगी तो रेडियो पर भी जाएंगे और ये सभी कुछ करके उस अंतिम छोर तक के बच्चे तक पहुंचने की हमारी कवायद जारी है।
लेकिन निशंक जी, उन छात्रों का क्या जिनके पास इंटरनेट का एक्सेस नहीं है या जिनके पास इंटरनेट की सुविधा नहीं है?
हाँ, बताए ना, कि ये बात सही है कि बहुत सारे छात्र छात्राओं के पास नहीं है और उन्हीं के लिए ये कवायद तेज़ी से बढ़ा रहे हैं कि जो ये डीटीएच पर आ जाएगा, वो दूरदर्शन टेलीविज़न पर तो देख सकता है, उसको लगेगा, उसको बाकायदा पाठ्यक्रम देंगे, उसको बाकायदा उसका शैक्षणिक कैलेंडर देंगे और ज़रूरत पड़ेगी तो जो सामूहिक रेडियो का है, सामुदायिक रेडियो, उस सामुदायिक रेडियो का भी हम प्रयोग करेंगे। और इसलिए राज्य सरकारों के साथ लगातार हमारा संवाद है ताकि वो अंतिम छोर का बच्चा भी न छूटे, ऐसे हम लोगों की कोशिश है।
सर, लेकिन ये कहना गलत नहीं होगा कि महामारी का सबसे प्रतिकूल प्रभाव अगर किसी पर पड़ा है तो छात्रों पर पड़ा है।
हाँ, स्वाभाविक ही है। वैसे तो पूरी दुनिया में आपने देखा है कि पूरी दुनिया इस महामारी कोरोना के संकट से होकर गुजर रही है और जो विकासशील देश थे, आपने देखा होगा कि वो बिल्कुल चौराहे पर खड़े हैं। वो तो हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने समय पर अपनी सूझबूझ से पूरे देश को बचाया है और संवारा है और पूरा देश भी मोदी जी के पीछे चट्टान की तरह खड़ा है। जब भी वो कोई आह्वान करते हैं पूरा देश एकजुट खड़ा हो जाता है। उसी का परिणाम है कि आज दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश जिसकी आबादी 130 करोड़ है, वो आज भी पूरी तरह सुरक्षित है। इस घनघोर महासंकट के बीच भी पूरी ताकत के साथ देश खड़ा है और इसका कारण है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री ने समय पर कदम उठाए, पूरा देश उनके पीछे एकजुट रहा। अब स्वाभाविक ही है, जो मैं अभी कह रहा था कि 33 करोड़ से भी अधिक छात्र छात्राएं हैं, यदि उनके माता और पिता को भी देखेंगे तो तैंतीस तीन निन्यानवे होता है, तो निन्यानवे करोड़, 100 करोड़ लोग सीधे शिक्षा से प्रभावित हो रहे हैं। माता पिता भी प्रभावित हो रहे हैं क्योंकि बच्चा उनका है, तो इसलिए प्रभावित थे, बच्चे प्रभावित हैं। शिक्षा तो सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ है, लेकिन हमने कोशिश की कि उस बच्चे को हम पकड़ कर रखें, आ, वो उसका साल भी ख़राब ना हो, उसका मन भी ख़राब ना हो, और मनोदर्पण जैसे हम लोग कार्यक्रम भी लाएंगे भविष्य में, जब उसकी जो उसकी मनोवैज्ञानिकों की से भी रेगुलर उसको मदद मिलती रहे और वो अवसाद में न जाए, ऐसी हमारी पूरी तरीके से कोशिश है। इसलिए निश्चित रूप में शिक्षा का तंत्र सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ इस महामारी से, लेकिन हम उसी में बहुत अच्छा रास्ता हमने निकाला है और निकालते जा रहे हैं।
राज्य सरकारों के साथ किस तरह तालमेल बैठा रहा है केंद्र?
लगातार आपने पीछे के समय में देखा होगा कि मैं देश के सभी शिक्षा मंत्रियों से मेरा संवाद हुआ, देश के सभी एक हज़ार से भी अधिक विश्वविद्यालयों के कुलपतियों से संवाद हुआ, मैं सभी स्कूलों से संवाद हुआ, देश के सभी अध्यापकों से संवाद हुआ, देश के सभी छात्रों से मैंने संवाद किया और उनके अभिभावकों से भी अलग से संवाद किया। तो आप समझ सकते हैं कि पूरे देश के अंदर हमने कभी कोई कोर कसर नहीं छोड़ी, संवादहीनता हमने होने नहीं दी और उनसे सुझाव भी मांगते रहे। और इसलिए राज्यों के साथ हमारा लगातार तालमेल है। हमने अभी कहा है उनको कि दीक्षा पोर्टल पर अपने प्रदेश के भाषा में आप उस प्लेटफॉर्म पर अपने पाठ्यक्रमों को डालिए। मुझे खुशी है कि बहुत सारे राज्यों ने उस दीक्षा प्लेटफॉर्म पर अपने राज्य की भाषा में, क्योंकि हम शुरू से कहा है कि हम भारतीय भाषाओं को और सशक्त चाहते हैं। हम तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़, गुजराती, मराठी, बंगाली, हम उर्दू, संस्कृत, गुजराती, ये सारी भाषाओं को पूरी ताकत के साथ हम जो भारत की संविधान की अनुसूची आठ में बाईस भारतीय भाषाएं, इनको हम सशक्त करना चाहते हैं। और इसलिए सभी राज्यों से कहा कि वो अपने राज्य की भाषा में वो उसको करके उस पोर्टल पर डालें और राज्य डाल रहे हैं और आकर्षक पाठ्यक्रम भी उसमें डाल रहे हैं। और उन संस्थाओं से भी हमने निवेदन किया। हमने विद्या दान वन किया था तो नौ हज़ार से भी अधिक हमको ई सामग्री आई और अभी विद्यादान टू किया तो उसमें भी लोगों ने, कंपनियों ने, संस्थाओं ने, एन जी ओज़ ने, शिक्षाविदों ने, अध्यापकों ने खूबसूरत तरीके से हमको सामग्री देनी शुरू की है। और इसलिए एक से लेकर के बारह तक कई भाषाओं में हमारे पास सामग्री, पंद्रह भाषाओं में पाठ्य सामग्री हमारे पास उपस्थित है। और उच्च शिक्षा में भी हम कोशिश कर रहे हैं कि उसी तरीके से जाए। उच्च शिक्षा में भी लगभग दो हज़ार कोर्सेज़ की हमारे पास बाकायदा कई भाषाओं में सामग्री है और उन भाषाओं को हम तेज़ी से आगे बढ़ाना चाहते हैं, उसको सभी भाषाओं में अनुवाद करना चाहते हैं।
सर, हमने ये भी देखा कि किस तरह से उच्च शिक्षा और जो तकनीकी शिक्षा है उनके सत्र आगे बढ़ाए जा रहे हैं। कितना असर होगा शैक्षणिक गुणवत्ता पर इसका?
हम सारे School हमारे कोरोना सेंटर बने हुए हैं, परिस्थितियाँ विकराल हैं, तो ऐसे समय में बच्चे की जो हमारा छात्र और छात्रा है उसकी जीवन की सुरक्षा हमारे पहली प्राथमिकता है। अभिभावक की भी होगी, किसकी नहीं होगी। और इसलिए वो हम लोग कोशिश, हमने एक झटके में कहीं समय, हमारा मन तो ये था जैसी परिस्थिति वो हो, हम निरंतर प्रतिदिन एक नया निर्णय लेते हैं और परिस्थितिजन्य निर्णय लेते हैं, कैसे करके हो सकता है, लेकिन हमारे दिमाग में उसकी सुरक्षा, छात्र की सुरक्षा पहले है और उसके बाद उसकी शिक्षा है। तो इसलिए अभी आ, सत्र को थोड़ा सा पीछे आ, ज़रूर किया है, लेकिन सत्र को ख़त्म नहीं किया है। साल खराब न हो किसी छात्र का, ये हमारी पहली प्राथमिकता है।
अलग-अलग राय आ रही हैं, अलग-अलग प्रतिक्रिया आ रही है। कई लोगों का ये भी कहना है कि इस साल जो सिलेबस है उसको काफ़ी कम कर देना चाहिए।
हाँ, अलग-अलग राय है, लेकिन लोगों के सुझाव मेरे ट्विटर पर, मेरे मेल पर आए कि अच्छा होता कि ये जो पाठ्यक्रम है ये बहुत ज़्यादा है, ये कम होता। तो हम लोगों ने अभी सबसे सुझाव मांगे हैं और आपको तो पता है कि हमने कहा है कि बताएं वो क्या चाहते हैं, किस विषय में चाहते हैं। यदि लोग ये भी सुझाव दें कि कहाँ तक चाहते हैं और क्या नई चीज़ चाहते हैं, या वो केवल इतना ही कोर्स होना चाहिए, यदि उनके पास कोई ठोस सुझाव है तो दें, उस पर भी विचार करने के लिए हम लोग मना नहीं कर रहे हैं। और इसलिए एनसीईआरटी के तहत एक टास्क फोर्स भी हमने बनाई है जो इस बात के लिए अध्ययन कर रही है कि बच्चे पर बहुत ज़्यादा भार ना पड़े। और जो नई शिक्षा नीति आ रही है उसमें तो हमने पूरी तरीके से इसका ध्यान रखा है। ये नई शिक्षा नीति का मसौदा आप सब लोगों ने देखा है, पढ़ा है, उसको महसूस भी किया है। और वो जो नई शिक्षा नीति का मसौदा है वो दुनिया का सबसे बड़ा परामर्श हुआ अब तक की दुनिया का सबसे बड़ा परामर्श, जिसमें राज्यों से लेकर के, एनजीओ से लेकर, अध्यापकों से लेकर के, अभिभावकों से लेकर के, विद्यार्थियों से लेकर के, जनप्रतिनिधियों से लेकर क्या क्या किस किस से किस सीमा तक का हमने संवाद किया है। यहाँ तक कि सवा लाख तो ग्राम समितियों के भी आ, हम लोगों ने सुझाव लिए हैं। आ, तो उस पर बहुत बड़ा परामर्श हुआ है और जो निचोड़ करके आएगा वो निश्चित रूप में भारत की धरती के अनुरूप होगा। देश को आगे ज्ञान, विज्ञान, अनुसंधान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में आ, आगे बढ़ाने के लिए उसमें ताकत होगी।
हम सबकी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा डिसरप्शन लेकर आया है कोविड नाइन्टीन। और अगर छात्रों के संदर्भ में बात की जाए, जो कॉलेज में हैं या जो भी तकनीकी शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, उनकी प्लेसमेंट पर कितना असर पड़ेगा और इसके लिए क्या करेगी सरकार?
देखिए, असर तो सभी जगह पड़ा है। कोरोना के महामारी का असर कहाँ नहीं पड़ा है, पूरी दुनिया पे पड़ा है। लेकिन मुझे लगता है कि इस कोरोना की महामारी के अवसर पर हमारे देश के प्रधानमंत्री ने जब हमारे नौजवानों को ये आह्वान किया कि वो क्या कर सकते हैं, तो मुझे ये कहते हुए खुशी है और संतोष भी होता है कि जब लोग अपने घरों में रहे होंगे तब हमारे युवाओं ने आई आई टीज़, एन आई टीज़, हमारे आईसर, आई एम, वैज्ञानिक संस्थाएं, विश्वविद्यालय, इन सबों में प्रयोगशालाओं में रात दिन खप करके नए से नए अनुसंधान किए। और अब मुझे खुशी होती है कि चाहे वो वेंटिलेटर सस्ता और टिकाऊ वेंटिलेटर की दिशा में काम हो, चाहे मास्क की दिशा में काम हुआ हो, चाहे टेस्टिंग किट कैसे करके सस्ती और आ, कम समय में ज़्यादा प्रभावशाली आ, कैसे हो सकते हैं, उस दिशा में काम करना हो, चाहे औषधि की दिशा में हो, चाहे ड्रोन की दिशा में हो। यदि आप देखेंगे युक्ति पोर्टल हमने बनाया, फिर उस युक्ति पोर्टल में हमने कहा कि जितने अनुसंधान हो रहे हैं सब आप युक्ति पोर्टल पर बनाओ। और अभी ए आई सी टी ने युक्ति टू भी किया है। युक्ति टू उनका ये सुझाव था कि हमारे प्रौद्योगिकी और तकनीकी के क्षेत्र में हमारे पास बहुत प्रतिभाएं हैं, उनके बहुत आइडियाज़ हैं। जब हमने स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन किया था तब हमको लगा कितने प्रतिभाशाली हैं हमारे। हमने सिंगापुर इंडिया हैकाथॉन किया था जिसमें प्रधानमंत्री जी ने उसका उद्घाटन किया था मद्रास में। तो मुझे लगता है कि जिस तरीके से हमारी प्रतिभाएं हैं, जो उनके आइडियाज़ हैं, उनका जो विज़न है, उसको एक प्लेटफॉर्म पर, ये दुनिया का बड़ा प्लेटफॉर्म होगा जब हमारे तकनीकी दृष्टि से और प्रौद्योगिकी दृष्टि से हमारे छात्र छात्राओं के आइडियाज़ होंगे और वो उन आइडियाज़ को लेकर के उद्योगपति से लेकर के, व्यापारी से लेकर के, किसान से लेकर के और विभागों तक के लोग और गांव के लोग किस तरीके से अपने को उन्नत करने के लिए, अपनी आर्थिकी को बढ़ाने के लिए, जो आत्मनिर्भर भारत है उसको और सशक्त करने के लिए उस आइडियाज़ के आधार पर अपने अपने क्षेत्रों में काम करेंगे। और वो नौजवान उस दिन अपने आइडिया को लेकर के उस आ, किसान के साथ या उस उद्योगपति के साथ या उस व्यापारी के साथ या उस व्यक्ति के साथ जिसकी अभिप्सा है कुछ करने की, आ, उसके साथ मिल करके एक ऐसा जो भारत के प्रधानमंत्री जी ने कहा कि make in India, digital India, skill India, startup और स्टैंडअप, कि मेक इन इंडिया क्यों मेक इन चाइना हो, क्यों मेक इन जापान हो, मेक इन इंडिया क्यों ना हो। और अब तो आपको मालूम है कि जो विदेशी आ, तमाम वो ऐप थे जो भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता पर कहीं ना कहीं आ, ऐसा लगता था कि कभी खतरा भी हो सकता है, ऐसे देश की एकता और अखंडता को मद्देनज़र रखते हुए और देश की संप्रभुता को मद्देनज़र रखते हुए भारत सरकार ने बहुत बड़ा फैसला किया है और पचास से भी अधिक इन ऐप पर प्रतिबंध लगाए हैं। अब तो मेरे नौजवान के हाथों में पूरा मैदान खाली है और उनमें प्रतिभा है, वो इन सब को इस देश के अंदर तैयार करेंगे। और जो भारत के प्रधानमंत्री जी ने कहा मेक इन इंडिया होना चाहिए, अब मेक इन इंडिया होगा, डिजिटल इंडिया होगा, स्किल इंडिया होगा। स्किल हमारे हाथों में कौशल है, उस कौशल का विकास करेंगे। और इसलिए ये कठिनाई ज़रूर हैं, लेकिन इन कठिनाइयों में भी ताकत के साथ काम होगा तो यही चुनौतियां अवसरों में तब्दील हो जाएंगी। और वो मेरा इस देश का छात्र उन अवसरों को आ, पा रहा है, उन चुनौतियों का मुकाबला करके उनको अवसरों में बदल रहा है। तो चुनौती ज़रूर है, कठिनाई ज़रूर है। जहाँ तक आपने कहा कि जो ये छात्रों को जो अपनी परिसर से ही जिनको चयन हो जाता था वो फैक्ट्रियों में जाते थे, उद्योगों में जाते थे, कंपनियों में जाते थे।
पीछे के समय कुछ कंपनियों ने कहा कि आ, उनके नियुक्ति पत्र स्थगित किए। मैंने स्वयं उनसे अनुरोध किया, ये वक्त ऐसा नहीं है, आप उनको उनका उपयोग करिए। मुझे खुशी है कि ये आधा प्रतिशत तो कोई कुछ लोग होंगे तो होंगे, नहीं तो आ, कंपनियों ने कहा कि ठीक है साहब, हम किसी को भी जिसका चयन हो गया उसको रोकेंगे नहीं अपने यहाँ आने से, और हम इसको बढ़ाएंगे। अब इसको तेज़ी से हम लोग बढ़ाएंगे। आ, लेकिन अब भारत के लिए आत्मनिर्भर भारत का एक ऐसा सूत्र आ, मिला हुआ है हमारे प्रदेश के प्रधानमंत्री से, आ, जिसको हमको क्रियान्वित करना है। इसलिए हम इन चुनौतियों का मुकाबला निश्चित रूप में करेंगे और इनको अवसरों में तब्दील करेंगे। और मैं अपने नौजवानों को इस दिशा में आह्वान करना चाहता हूं कि आगे 25-30 साल तक ये देश यंग इंडिया रहने वाला है। जो हमारी आयु है, पूरी दुनिया जब बुजुर्ग हो रही होगी, थकी हारी होगी, तब हमारा युवा पूरी दुनिया पर छाने के लिए तैयार होगा। तो अभी से उसको उस दौड़ के लिए तैयार होना है। और मैं विशेष करके नौजवानों को आह्वान करता हूँ, अपने जितने हमारे श्रेष्ठ संस्थान हैं, विश्वविद्यालय हैं, तकनीकी संस्थान हैं, उनको मैं शुभकामना देना चाहता हूँ कि वो आगे आएँ और इस अवसर का लाभ लें।
निशंक जी, आप हमसे जुड़े सोशल डिस्टेंसिंग के ज़माने में वर्चुअल प्लेटफॉर्म के द्वारा आपने हमसे ये सारी जानकारी साझा की। बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और Rajya Sabha TV से बात करने के लिए।
धन्यवाद।